जय हिंद साथियों, नमस्कार। मेरा नाम है योगेंद्र तिवारी और आप सभी लोग देख रहे हैं teaching Wallah. इस समय स्टेट महाकुंभ चल रहा है। जी हाँ, बीपीएससी की अगर हम बात करें तो बीपीएससी जो टीचर्स की वैकेंसी निकालता है उसमें चार स्तर पर एग्जाम होते हैं। पहला स्तर मेरे प्यारे दोस्तों होता है सबसे महत्वपूर्ण प्राइमरी वालों का। दूसरा स्तर अगर आप सभी लोग देखेंगे तो इसमें होता है जूनियर वालों का। ध्यान से देखिएगा, बीपीएससी जो आप सभी लोगों के लिए एग्जाम कंडक्ट करवा रहा, बहुत सारे बच्चे अभी टीआरई 2.0 में पार्टिसिपेट किए हैं। अब जो बच्चे असफल हुए हैं या जो नए बच्चे हैं जो अभी सीटेट पास करेंगे उनके लिए क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, तो मैं आप सभी को बता रहा हूं। चार स्टेप में कुल मिला के एग्जाम करवाते हैं। पहला वन टू फाइव जिसको आप प्राइमरी बोलते हो, दूसरा सिक्स टू एट जिसको आप जूनियर बोलते हो या अपर प्राइमरी बोलते हो, तीसरा नाइन टू टेंथ की वैकेंसी होती है जिसको आप टीजीटी बोलते हो, चौथा होता है इलेवन ट्वेल्थ की वैकेंसी। अब यहां पर बात को समझिएगा, हमारे जहन में सवाल आता है भैया हम कैसे इलेवन ट्वेल्थ या नाइन टेंथ का वैकेंसी के लिए अप्लाई करें, तो ध्यान से समझिए। जो वन टू फाइव अर्थात प्राइमरी है तो प्राइमरी के लिए आप सभी को सीटेट पेपर वन के लिए एलिजिबल होना चाहिए, पास होना चाहिए। सीटेट पेपर वन आप सभी को पास होना चाहिए, ठीक है। जो ये सिक्स टू एट वाला मसला है इसमें आप सभी को सीटेट पेपर टू पास होना चाहिए, ठीक है ना। सेकंड पेपर उसका आपको पास होना चाहिए। नाइन टू टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ के लिए मसला अलग होता है। यहां पर सीटेट की कोई वैलिडेशन नहीं है, कोई मतलब नहीं है सीटेट का आप किए हैं कि नहीं किए हैं। अब समझिएगा क्या होगा फिर, अगर आप नौवीं दसवीं अर्थात टीजीटी स्तर के आप टीचर बनना चाहते हैं बिहार में तो आपको पास करना होगा वहां पर स्टेट का पेपर फर्स्ट, समझ रहे हैं, स्टेट का पेपर फर्स्ट पास करना होगा। और अगर आप इलेवन ट्वेल्थ अर्थात पीजीटी के टीचर बनना चाहते हैं तो आपको स्टेट का पेपर टू पास करना होगा या सेकंड पेपर पास करना होगा, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो रही है, बहुत अच्छी बात है। अब स्टेट के लिए बिहार सरकार ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, दो जनवरी उसकी लास्ट डेट है फॉर्म भरने की। तो जो बच्चे अभी तक फॉर्म नहीं भरे पहले जाके फॉर्म भरे। तो आपके जहन में आ रहा होगा भैया फॉर्म तो हम भर देंगे, हमको यही नहीं पता कि एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए। तो एलिजिबिलिटी दो तरीके से, पेपर फर्स्ट के लिए ग्रेजुएट हो आप नॉर्मल तरीके से रिलेटिव सब्जेक्ट के, और प्लस साथ ही साथ आप बीएड हो, ठीक है ना। सेकंड पेपर के लिए आप पीजी हो और बीएड हो, इसको ध्यान में रखिएगा। तो स्टेट पेपर वन और स्टेट पेपर टू की ये एलिजिबिलिटी अगर आप फुलफिल कर रहे हैं तो आप पेपर दे सकते हैं। अभी हम बात करने वाले हैं आज स्टेट पेपर वन की, कि स्टेट पेपर वन आप सभी लोगों के लिए क्या क्या सिलेबस, क्या क्या पैटर्न लेकर आता है। तो अगर हम बात करें यहां पर स्टेट पेपर टू की प्यारे दोस्तों, तो ध्यान से समझिएगा थोड़ा सा।
स्टेट पेपर वन की हम बात करेंगे पहले, अर्थात अगर आप सभी को टीजीटी टीचर बनना है तो आपके पास देखिए क्या कैसे होने वाला है। डेढ़ सौ कुल मिला के क्वेश्चंस आने वाले हैं, डेढ़ सौ क्वेश्चन ढाई घंटे में आप सभी करने, एक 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 नंबर का है प्रत्येक क्वेश्चन। ध्यान से देखिएगा यहाँ पर क्या क्या होने वाला है। आप सभी को जो मैं नॉर्मल यहाँ पर सिलेबस बताने वाला हूं, sst का बताने वाला हूं, ठीक है ना। डेढ़ सौ क्वेश्चन में से प्यारे दोस्तों आप सभी को आप कह सकते हो वो पेपर पार्ट वन और पार्ट टू में एक ही पेपर में पार्ट वन होगा और उसी में पार्ट टू होगा, ठीक है ना। ये पार्ट है, नहीं तो कोई बच्चा इसको पेपर वन समझ लेगा, ठीक है ना। अब बात समझिएगा, ये जो होगा इसमें पचास क्वेश्चन होंगे पहले वाले में, भाग एक में पचास क्वेश्चन, और दोनों साथ में ही रहेंगे। पचास क्वेश्चन होंगे, पचास क्वेश्चन में GK GS, current affair, math, reasoning, art, culture, जितना आप सुने हो, ठीक है ना, सब कुछ उसमें रहेगा पचास नंबर में, ठीक है ना। ठीक, अब ये बात हो गई। सौ नंबर जो होगा नाइन टू टेंथ वाले में, अर्थात हम अगर साफ साफ लिख दें टीजीटी, और नहीं समझ में आ रहा तो नौवीं दसवीं के अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो ध्यान में रखिएगा सौ नंबर में प्यारे दोस्तों सौ जो क्वेश्चन आएंगे वो आपके sst के आएंगे। किसके? sst के आएंगे। मतलब आपसे पॉलिटी पूछी जाएगी, हिस्ट्री पूछी जाएगी, ज्योग्राफी पूछी जाएगी, अर्थशास्त्र को भी ऐड करते हुए कुछ प्रश्न वहां पर डाले जाएंगे। मतलब आप सभी लोग ये समझिए कि बीपीएससी और सीटेट पेपर टू से बहुत सरल है ये एग्जाम। तो हम्बल रिक्वेस्ट है, फॉर्म को फिल कर दीजिए और अपनी सफलता को सुनिश्चित करने का पहला स्टेप आगे बढ़ाइए। इतनी बात समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं, आपको जरा हम सिलेबस दिखा देते हैं। नहीं आप कहेंगे सर ऐसे ही बता दे रहे हैं इनको तो भैया बस एक तो वीडियो बनाना था बच्चों के लिए बना दिया। नहीं नहीं, हमारा काम ये नहीं, जब भी मैं खड़ा होऊंगा याद में रखिएगा, या जब भी पीडब्ल्यू का कोई भी फैकल्टी खड़ा होगा तो हमेशा आपके लिए मैक्सिमम यूटिलाइजेशन ऑफ टाइम होना चाहिए, ठीक है ना। हमारा यही ध्येय होता है कि आपको ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन दें, जिससे हमारे वे दोस्त जो किसी भी कारण से अभी सफलता नहीं प्राप्त कर पाए हैं जल्दी से जल्दी काम करें। देखिएगा सबसे पहले ये sst का हिस्सा है, इसलिए ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। देखिएगा भौगोलिक खोजें पहला इसमें रहेगा, पहला मतलब टॉपिक है एक जो आपसे पूछा जाएगा sst में। अमेरिका की क्रांति, फ्रांस की क्रांति, नाजीवादी, ठीक है ना, मैं पढ़ दे रहा हूं, अगर आपको नहीं दिख रहा होगा तो। विश्व युद्ध पहला और दूसरा दोनों है, आदिवासी समाज, उपनिवेशवाद पूरा है इसमें, कृषि और खेतिहर समाज है, राष्ट्र संघ और संयुक्त राष्ट्र संघ दोनों है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। जब लीग बनी थी वो भी प्रथम विश्व के दौरान, और यूएनओ दोनों इसमें शामिल है। यूरोप में राष्ट्रवाद शामिल है, समाजवाद साम्यवाद शामिल है, चाइना का राष्ट्रवाद भी यहां पर शामिल है। आप समझिएगा, भारत में राष्ट्रवाद, और खास करके सिलेबस के झांसे में एक चीज नहीं आना है। यहां पर एक चीज लिखा है कि भारत का राष्ट्रवाद जो होगा 1914 से 30 तक का ही पूछेंगे, नहीं, आपको जो पढ़ना है मेरे प्यारे दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू करके और उन्नीस सौ सैंतालीस तक पूरा पढ़ना है, क्योंकि ये भाई साहब आपको ऐसे गुमराह करते पूछ लेते हैं आगे पीछे से पूरा मिला के, और मसला हो जाता है खराब, ठीक है ना। उसके बाद इकोनॉमी में है, औद्योगिकरण इसमें शामिल है, व्यापार और ग्लोबलाइजेशन इसमें शामिल है, ठीक है, प्रेस कल्चर वगैरह शामिल है, अपवाह रूप नदियों के बारे में इसमें चीजें, ज्योग्राफी भी बता दे रहा हूं, साथ ही साथ वनस्पतियों के बारे में, जनसंख्या के बारे में, जलवायु, पड़ोसी देश, मानचित्र अध्ययन, ये सारी चीजें मेरे प्यारे दोस्तों यहां पर आप सभी को मिलने वाली हैं। देखिएगा, संसाधन मतलब संसाधन के प्रकार क्या है, संसाधन का नियोजन क्या है, महत्व क्या है, उपयोग क्या है, कृषि क्या है, जल क्या है, खनिज क्या है, वन क्या है, शक्ति संसाधन, निर्माण उद्योग, परिवहन, बिहार प्राकृतिक संसाधन, ध्यान में रखिएगा बिहार का भूगोल भी आपसे पूछेगा, हिस्ट्री में नहीं लिखा है इसने कहीं, लेकिन वो थोड़ा ओरिएंटेशन लेगा, ठीक है ना, हालांकि आज तक पूछा नहीं गया है, कभी भी बिहार की हिस्ट्री नहीं आई इसमें, ध्यान में रखिएगा। लोकतंत्र, ठीक है, समकालीन विश्व में लोकतंत्र, लोकतंत्र में चुनावी राजनीति वगैरह वगैरह आपको पूरा इसमें मिल रहा है, ठीक है ना। आर्ट ऑफ टीचिंग, इसमें 50 क्वेश्चन आते हैं, मैंने आप सभी लोगों को बता दिए। अब देखिए दो तीन चीजें यहां पर समझिएगा। आप सभी के मन में एक सवाल आ रहा होगा कि इस भाई पेपर को हम कैसे टैकल करेंगे, हमारी क्या रणनीति है प्यारे दोस्तों। तो जो मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आने वाला हूं, आप एक बार सोचिएगा और बहुत ध्यान से इस चीज को समझिएगा। प्यारे दोस्तों, आप सभी लोगों से जितने भी क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं सब आप देखिएगा एनसीईआरटी बेस्ड बनाए जा रहे हैं लगभग लगभग, और क्वेश्चन का जो फॉर्मेशन है, स्टेट की बात कर रहा हूं, बीपीएससी का नहीं, ध्यान में रखिएगा बीपीएससी के क्वेश्चन और ज्यादा हाई लेवल के होते हैं, जबकि स्टेट के क्वेश्चन का स्तर सामान्य है। इसको समझिएगा, सामान्य से मेरा सेंस कदापि ये नहीं कि आप वनडे का पढ़ेंगे और मैच कर जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला है। सबसे बेसिक जो कॉन्सेप्ट, अगर मैं सिर्फ हिस्ट्री की बात करूं मेरे प्यारे दोस्तों, तो हिस्ट्री में आप एक नई चीज बिल्कुल देखेंगे कि इसमें वर्ल्ड हिस्ट्री शामिल है, ठीक है ना। क्या शामिल है? वर्ल्ड हिस्ट्री शामिल है, और ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। पूरी दुनिया का आपको इतिहास पता होना चाहिए। और आपको यहां पर मैं क्या कराने वाला हूं, तो पहली बात तो एनसीईआरटी प्लस बिहार का भी जो बोर्ड किताबें चलाता है उनके अनुसार थ्योरी, ध्यान में रखिएगा क्या करवाने वाला हूं, थ्योरी करवाने वाला हूं। साथ ही साथ स्टेट का पीवाईक्यू मैं करवा चुका हूं, शुरू कर दिया हूं ऑलरेडी, आपके लिए अलग से फिर से करवाऊंगा। और साथ ही साथ मेरे प्यारे दोस्तों ध्यान में रखिएगा, आप सभी को पर्टिकुलर टॉपिक जो वर्ल्ड हिस्ट्री का खास करके है, क्योंकि इंडियन हिस्ट्री तो आप पढ़े वहां से क्वेश्चन कर ले जाओगे, ठीक है ना, लेकिन वर्ल्ड हिस्ट्री का जो कोई पीवाईक्यू नहीं करवाता उसका भी मैं एमसीक्यू करवाने वाला हूं, पूरी वर्ल्ड हिस्ट्री का एनसीईआरटी बेस्ड।
तो इसका मतलब यह है कि पूरा टॉपिक, पूरी थ्योरी, उसकी समझ एक एक स्तर पर समझाते हुए, ग्राफिंग, ड्राफ्टिंग हर एक तरीके से समझाते हुए और अंत में उस टॉपिक, उस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन। तो बड़ा मजेदार होने वाला है इसलिए। और साथ ही साथ अगर आपको किसी टॉपिक का डाउट है तो हम डाउट सेशन नहीं रखते हैं। डाउट सेशन तो हर एक सेशन में है कि आप डाउट हमसे पूछ सकते हैं, हर एक क्लास में आपको टाइम दिया तक आप पूछ सकते हैं। साथ ही साथ अगर किसी बच्चे को नहीं समझ में आ रहा तो उसके लिए अलग से हम रिवीजन सेशन भी रखेंगे ना, जिसके अंतर्गत उसको पर्टिकुलर टॉपिक, मान लीजिए कई बच्चे हैं जिनको समझ में नहीं आया तो उसको हम रिवाइज भी वहां पर करेंगे। हमारी यही कोशिश रहेगी हर एक बच्चे को हर एक टॉपिक अच्छी तरह से समझ में आ जाए। और क्वेश्चन समझ में आने का मतलब ये नहीं आपको कहानी समझ में, नहीं, आपको क्वेश्चन करने आ जाए बस। अब देखिए बच्चे सोच रहे होंगे भैया हम इसकी तैयारी कैसे करें, तो आप सभी लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन है प्यारे दोस्तों। शिक्षा जगत में सबसे महत्वपूर्ण है क्वालिटेटिव एजुकेशन, और क्वालिटेटिव एजुकेशन के दिशा में कदम हमेशा पीडब्ल्यू का सबसे आगे रहा है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए प्यारे दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए पीडब्ल्यू परिवार की तरफ से एक महत्वपूर्ण अनाउंसमेंट किया जा रहा है। अनाउंसमेंट ये है प्यारे दोस्तों, 25 से 31 दिसंबर तक अगर आप Bihar STET का कोर्स परचेज करते हैं तो भारी छूट इस समय 80% ऑफ चल रहा है, ठीक है ना। लगभग आठ सौ निन्यानबे रुपए का ये कोर्स मिल जाएगा आप सभी लोगों के लिए, ठीक है ना। अगर आप सभी लोग ये कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो दिए गए लिंक पर जो कि वीडियो के नीचे दिया गया है क्लिक करें और आप सभी लोग परचेज कर सकते हैं हमारे कोर्स को। साथ ही साथ ध्यान में रखिएगा, अगर किसी प्रकार की क्वेरी है तो वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिएगा जानने के लिए, आपके लिए बेहतर अपॉर्चुनिटी है प्यारे दोस्तों, जहां पर क्वेश्चन भी आपको मिलेगा और थ्योरी भी आप सभी लोगों को मिलने वाली है, ठीक है ना। तो पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पीडब्ल्यू परिवार के साथ जुड़े रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।